कि नमस्कार मित्रोवे दीपक एक बाद फिर से आप तो विका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर जिसका नाम है स्टेडिवे दीपक सर्थ तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज ये लाल बटन दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तथा ये वेलाइपर आउन कर लिजे क्योंकि हमारा चैनल देता है UPSI एक्जाम से दूरिश सब्सक्राइज तो मित्रों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप लोगों का एक्जाम 19 नवंबर से शुरू होगा और ये एक्जाम 3 दिसम्बर तक चलेगा तो मित्रों आप एक चमझ लिजे कि इस बात की पुष्टी अभी जामिशन बोर्ड ने नहीं की है लेकिन हमारे कुछ मित्र हैं जो यूपी एक्जाम ने चल बोर्ड के सदस्यों से तालुक रखते हैं तो उन्हों ने मुझे ये सूचित किया है कि जो यूपी एक्जाम है वो 19 नवंबर के आसपास शुरू होगा और 3 दिसम्बर में खतम होगा ये परिछा लगबग 15 दिनों के आसपास चलने वाली है तो ये 80% इस बात की पुष्की हो चुकी है कि आप लोगगा एक्जाम 19 नवंबर सुरू होगा तो मित्र जम के तयारी कीजिए जुट जाएए क्योंकि दो महिने का समय आपके पास के वाल बचा हुआ है दो महिने बहुत जादा नहीं होते तयारी के लिए क्योंकि आपको पढ़ना है चार चार सब्जेक्ट जो असीमित है इनका कोई लिमिटेशन नहीं है सबसे जड़ा आपको दिक्क्त आएगी जिए क्योंकि बहुत बढ़ा होता है इसमें 11 11 सब्जेक्ट आते हैं यहां पे आपको त्यारी करने में थोड़ा डिक्क्त हो सकती है इसलिए अच सब्सक्राइब तो आपको डिस्वालिफाई कर दिया जाएगा तो मित्रों अगर आप हमारे साथ जुड़कर UPSI एक्जाम के तैयारी करना जाते हैं हमारा वाटसप गूरूप जान करना जाते हैं तो यह नंबर जो भी स्क्रीन पर आने वाला है इसमर आप वाटसप कर दि सब्सक्राइब उसके बाद साथ वे दिन्यानी संडे को आपका टेस्ट होता है अगर आप मारे टेस्ट में पास होते हैं तो मैं इस बास की गारेंटी लेता हो कि आप UPSI एक्जाम 100% क्रैक कर जाएंगे तो घबराने की बात नहीं है मित्रों आप हमारे ग्रूप में किसी सब्सक्राइब भी वक्त हो सकते हैं यह जो नंबर स्क्रीन पर चल रहा है इस पर आपको WhatsApp करना होगा अपना नाम पत्पता लिखकर आपको एड कर लिया जाएगा लड़किया बिल्कुल बिना बर घबराएं उनके अलग ग्रूप है लड़कों के लिए अलग ग्रूप है ना लड़कों कोई दिकत होने वाली है ना लड़कियों को दोनों लोग अपना नाम वाइड्रेस के स्टंबर पर सेंड करके फुट को एड करवा सकते हैं तो मित्रों इस बात की तो हम गारेंटी लेते हैं अगर आप हमारे गुरूप में लगातार जुड़े रहेंगे और